असलाम लेकुम मैं यूट्यूब फैमली वेलकम तो माई चैनल लाइफस्टाइल विद हुमेरा आज की वीजियो में मैं आपके लिए लाई हूँ अमेजिंग एंड सुपब स्लीव डिजाइनिंग आईडियाज चलते हैं फर्स्ट की तरफ इसमें उन्होंने एक बो बनाई है और बोक यूपर फ्रार बनाया है और जो इसकी स्टार्ट में फ्रिल वाली लेस यूज़ की है सेकिंड स्लीव डिजाइनिंग उन्हों आज़ने और गेंज़ाइन फाबरिक की पट्रेयां पीन लगाई है और आगे ब्लॉक पैट्रन बनाया है फाबुक का सब्सक्तिर और उसके आगे गोल कटाओं बना दी इसके घेरे में भी गोल कटाओं है लेकिन घेरे के कटाओं म इस दिजाइन में भी गॉल कटाउ बाजूं के आगे हैं और हर एक के दिल सेंटर में एक एक बीड एटेच किया है उपर से फिर फैबरिक का पैटरन गॉल बना के वह भी एटेच किया है यह लॉन का सूट है लेकिन इसके साथ उन्होंने नेट के फ्रील के बाजू लगाए हैं डबल फ्रील के बाजू और बहुत ही इलिगेंट लुक लग रही है इसमें उन्होंने कटाउं रखी है और हर एक को पर्ल से जोड़ा हुआ है आप देख सकते हैं शोल्डर से स्टार्ट हो रहे हैं और यह पैटरन तो मुझे परसनली बहुत पसंद है और मैंने अपने नेक ड्रेस पर बनवाया भी है सेम यही पैटरन स्लीव का बहुत अमेजिंग लगत रहा है नेक्स्ट यह पैटरन है यह आपको प्लेन फाब्रिक पर ही अच्छा लगेगा बिकोज अगर हम प्रिंट वाली पर बनाएंगी स्लीव डिजाइन तो इतना प्रॉमिन नहीं कोरियां बनाके फिर दोनों साइज पर हुक लगा के नीचे और गैंजा का कपड़ा और उपर हुक के अंदर से वह दोरी घुजारी है इसमें भी दो उन्होंने पैटरन यूज किये हैं एक ब्लॉक लंबा ब्लॉक और एक थोड़ा सा कोना बनाके वह पैटरन यूज किया ह और जे इसमें उन्होंनने फाब्रीक कि पठीयां मनाई हैं और जहां पे क्लॉस मनता है वहां पे एक एक भीक लगा दिया एक एक पर लगा दीया कि है सबsystem अन्हों ने यही चिया है की जी फड्रीक की गोल-गोल बैस बटिया बना के उन्होंने उसके ऌपर एक एक बीड लगा और इसमें देखें सिंपल डीड कपडी लेकर अथी दिजाइन कीजेंगा स्लीट क्लिजक सेंगि यदे पर नेक्स है इसमें उन्होंने डोरी निकाली है यह शॉल्डर के उपसे स्टार्ट करते हैं और इसमें आगे से ब्री जबर्दस लगती है जब दोरी को हम बन करते है तो थोड़ी चुंट सबढ़ जाती है इसमें भी उन्होंने गोल कल रहा हूं और उसके मोती चार-चार व इसमें उन्होंने बाजू उपर से शॉल्डर से ओपन स्टाइल है और नीचे इन्होंने फ्रील्स की तरह चुनट कठी करके आगे वह फाब्रिक यूज कर दिया है यह आप सिंपल सा है लेकिन बहुत जबर्दस लगता है सिंपल कट कखा हुआ है और कट एंड पे बीड़ है यह आजकल बहुत इंग है आप भी बनवा सकते हैं आगे चुनर स्टाइल है और बैगी स्टाइल स्लीप है यह और जिसमें उन्होंने समोसा बनाए हैं समोसा जोर डर्मयान में एक एक पल अटेच कर दिया है और देखें किता जबर्दस लग रहे यह इस डिजाइन में हंक घेरे पर भी है है यह बहुत्त लग रहा है लेकिता धार से कुझें फिल कर पीडिभा पार्द कर देखे लेक्न इस संपल लगा आफ छिए लेकिन नहों सब्साभी रहे हुशा दर्मयां में एच्छान ने नेक्स डिजाइन में उन्होंने दो समोसल पैटरन बनाए हैं एक बड़ा सा येलो कलर में और उसके उपर दूसरा वाइट कलर में ये फैबरिक के खुद बनाए गए हैं और ये चुनट वाले बाजू हैं उपर से फिल बन रही है शोल्डर के पास से और आगे से टाइट हो बने और आगे पर्ल्स डाइच किए हैं जी ये पैटरं भी ऑज बहुत इं हैं ये भी आप बनवा सकते हैं और ये पैटरं इसमें पहले फैबर्क के प्टी फिर गॉल्वाब्रीक के गटाओं बनाके वह इसके और ट्रग के नीचे और गैंजा फाब्रिक लगाए है और गैंजा फाब्रिक के ऊपर पर्स लगाए हैं और आगे शेटर लेस बारीट सी लगाई है इसमें तो जी आगे उन्होंने सिंपल है यह डिजाइन लेकिन बहुत जबर्दस लगता है पहना हुआ चुनट वाले उसकी चोरी चोरी पटियां बनांके वह अटैच की हैं देखें कितने जबर्दस लुक का रही है और यह इनको मैं एक बात बता दूं कि यह जो फैब्रिक के गोल गोल पैटरन बनाए होते हैं इनके अंदर टिकन यूज़ करते हैं इसके वज़ेसे इनकी शेप भी खराब मैं पाली के साथ अच्छे लगते हैं और नेक्स चो पेटरन है उसके लेखें एक ब्लॉफ ट्रान नीचे की तरफ एक व्लॉफ ट्रान ऊपर की तरफ और सिंपल शयर्ट है और उन्होंने कमद्डेशन किया है ब्लू के साथ ओरेंच का तो आप भी ऐसे कमद्डेशन कर सकत हैं ये तो आप देखी रही हैं अगर आपको मेरी डिजाइन्स पसंद आ रहे हैं तो फ्लीज मुझे फीड़ बैक जरूर दीजिएगा और मेरी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और लाइक एंड कमेंट भी करें और फ्रेंड एंड फैमली के साथ शेयर करें लिदोंगे म अब्सक्राइब के लिए अलाहफीज थैंक यू फो वाचिंग